जय श्री राम भक्तों। भक्तों, इन दो शब्दों को ब्रह्म मुहूर्त में उठकर ऐसे बोलो तो जो भी आपको चाहिए वो परमात्मा स्वयं लाकर देंगे आपको, लेकिन बोलने आपको पड़ेंगे। सुनने मात्र से कुछ नहीं होगा जब तक करोगे नहीं, करने से ही आपको सब कुछ मिलेगा। सबसे पहले ब्रह्म मुहूर्त में ही क्यों ज़रूरी है बोलने? वैसे तो आप दिन में भी बोल सकते हो, लेकिन दिन में आपका मन शांत नहीं होता, क्योंकि कभी कहीं से आवाज़ आती है, कहीं से आवाज़ आती है, कोई बोल पड़ता है और उसके बाद आपका जो मस्तिष्क होता है वो पूरा काम नहीं करता उस समय पर। तो इसीलिए ब्रह्म मुहूर्त प्रातःकाल का समय चुना जाता है ध्यान भजन नाम जप करने के लिए, क्योंकि वो सर्वोत्तम समय होता है। उस समय पर परमात्मा और उसकी सारी शक्तियाँ वातावरण में विद्यमान होती हैं, ऋषि मुनियों की शक्तियाँ वातावरण में विद्यमान होती हैं और आपका जो मस्तिष्क होता है वो उस समय बड़ी ही आसानी से नाम जप भजन ध्यान में लग जाता है और आपका मस्तिष्क हंड्रेड परसेंट उस समय वर्क करता है और निर्विचार होता है लगभग उस समय। तो यही कारण होता है ब्रह्म मुहूर्त में नाम जप भजन ध्यान करने का। अब आती है ब्रह्म मुहूर्त के समय की बात। तो ब्रह्म मुहूर्त का समय वैसे हम जो बताते हैं और हम क्या ऋषि मुनियों ने बताया है, तीन बजे से पाँच के बीच, तीन से पाँच के बीच का होता है, लेकिन कोई चार से छः बताता है, कोई डेढ़ घंटा पहले बताता है, लेकिन जो सही परम ब्रह्म मुहूर्त होता है वो तीन बजे ही शुरू होता है और तीन से पाँच तक रहता है। थोड़ा बहुत आगे पीछे हो जाता है मौसम के हिसाब से। तो दो बातें क्लियर होगी, ब्रह्म मुहूर्त में करना है और ब्रह्म मुहूर्त का टाइम क्या है। अब हम आपको बताते करना क्या है। देखो, जो जप होते हैं वो चार प्रकार का जप होता है। सबसे पहले जो जप होता है, जो नए साधक होते हैं जब शुरुआत करते हैं नाम जप की, तो वो वाणी से बोलकर करते हैं, यानी कि वाचिक जप करते हैं। उसके बाद जब एक आधा महीना उनको करते हो जाता है, नाम में उनकी श्रद्धा बढ़ जाती है, तो फिर वो उपांशु पर आ जाते हैं, यानी कि होठ हिलते हैं, जीभ थोड़ी उठती है, बाहर आवाज़ नहीं आती, उसको उपांशु बोलते हैं। उसके बाद जब उपांशु भी थोड़े दिनों के बाद अंदर ही लय होने लग जाता है, माने कि अभ्यास के बाद वो छूट जाता है। फिर आता है मानसिक। मानसिक मतलब मन में ही आप बोलते रहते हो, बाहर आवाज़ नहीं आती। तो जब मानसिक भी आप करते रहोगे थोड़े से दिन, एक, एक आधा महीना, तो मानसिक भी फिर आपका अपने आप ही छूट जाएगा। मतलब छूटने का मतलब है वो अपने आप होने लग जाता है फिर आपके अंदर। फिर सबसे जो सर्वोत्तम श्रेणी का जप है, इसके ऊपर कोई भी जप नहीं है, वो होता है अजपा। अजपा का मतलब ही होता है कि जो अपने आप ही हो रहा।
इसी को प्राण जप भी बोलते हैं या फिर सांसों के द्वारा जप करना, ध्यान करना, इसी अजपा को ही बोला जाता है।
हो।
तो हम सब प्राणियों के अंदर, जीवधारियों के अंदर अजपा अपने आप हो तो रहा है, क्योंकि हमारी श्वासें हर पल हर घड़ी बिना रुके बिना रेस्ट के चल रही हैं, वो तो वो जप हो रहा है, लेकिन हम उसका ना महत्व समझते हैं। जब तक वो करा हुआ नहीं माना जाता, जब तक आप उसका ध्यान नहीं करोगे, अपनी श्वासों का स्वयं जप नहीं करोगे, किसी भी नाम को जोड़ करके या खाली अपनी श्वासों को भी देखते हो तो भी वो अजपा ही माना जाता है, क्योंकि नाम सिर्फ श्वास को पकड़ने के लिए होता है। बाद में तो ये नाम भी छूट जाता है जब आप अभ्यास करके आगे बढ़ जाते हो। तो अब आपको शुरुआत से करना है, देख लो। अब कोई कर सकता है तो सीधा अजपा कर सकता है। क्यों? क्योंकि जिन मनुष्यों ने पिछले जन्म में यहाँ तक की भक्ति कर रखी है मानसिक जप तक की, वो सीधा अजपा कर लेंगे। लेकिन हर कोई नहीं कर पाता, तो जो जहाँ से शुरू कर सकता है वहीं से शुरू करें। जितना ज़्यादा करोगे एक दिन में, उतना ही जल्दी शीघ्रता से आप अगली सीढ़ी पर आओगे। अब आप सीधा करोगे तो परेशानी होती है ना, जैसे बच्चे की एक क्लास छुड़वा दी जाए तो उसको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है क्लास छोड़ने के बाद। ऐसे ही आप अगर करना भी चाहोगे तो आपको बहुत सारी चीज़ें आपकी मिस हो जाती हैं जो आपको अनुभव होते हैं जप, जप के दौरान। मतलब कि इन दो शब्दों को ऐसे बोलना है, तो वो दो शब्द तो कौन से हैं? वो दो शब्द तो भगवान नाम के ही हैं, क्योंकि नाम से बढ़कर कुछ भी नहीं है। जिस नाम की बड़ाई भगवान राम नहीं कर सके स्वयं, तो उस नाम में कितनी अपार शक्ति होगी। राम न सकई नाम गुण गाई, ये तो आपने सुना ही है। और ब्रह्मांड में इस नाम से बढ़कर ना कुछ था, ना है और ना ही होगा। तो उन नाम के अक्षरों को ही आपको ऐसे बोलना है जैसे हम बताएंगे। तो भक्तों देखो, राम को मानने वाले राम को बोल सकते हैं, कृष्ण को मानने वाले कृष्ण को बोल सकते हैं, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जो कोई भी किसी भी धर्म से है, सभी अपने अपने धर्म के अनुसार अपने अपने भगवानों के, गॉड के नाम को, वाहिगुरु के नाम को बोल सकते हैं वो अपनी श्वासों के साथ। लेकिन ये तो हुई धर्म की बात, लेकिन एक ऐसा भी नाम है जो सभी धर्मों के लिए समान है। क्योंकि अगर राम मैं कहूँ तो राम तो मुसलमान नहीं बोलेंगे, ईसाई नहीं बोलेंगे, अगर फिर अल्लाह कहूँ तो अल्लाह हिंदू नहीं बोलेंगे। लेकिन एक ऐसा नाम है जो सभी धर्मों के लिए है, सभी धर्म वाले उसको जप सकते हैं, और वो है सोहंग। सोहंग की ध्वनि हमारे श्वासों में प्राकृतिक रूप से आती है। ऊपर जब श्वास लेते हैं सो, और नीचे जब हम छोड़ते हैं हंग की आती है। और शास्त्रों में ये कहा गया है कि सोहंग शब्द परमात्मा भेद भ्रम नहीं लेस, और जाकी महिमा नित भजे वेद शारदा शेष। तो इसकी महिमा को सारे वेद कहते हैं, वेद शारदा शेष कहते हैं, सभी भगवान इसकी महिमा गाते हैं। तो ये सभी के लिए समान है, जिस एक परमात्मा के लिए इशारा किया जाता है ये वो एक परमात्मा है। ये इशारा मात्र होता है, बाकी तो आप जब जप करेंगे इसका अपनी श्वासों के साथ आपको खुद ही पता चलेगा कि वो परम तत्व है क्या। तो अगर आप प्रतिदिन ब्रह्म मुहूर्त में आधे घंटे से शुरू करके और एक घंटे तक पहुंच जाते हो और इस जप को करते हो, तो आप क्योंकि इन श्वासों से ही उस परमात्मा से कनेक्ट हो, सांसों की डोर ही एक ऐसी डोर है जो आपको ब्रह्मांड से बांधे हुए है, परमात्मा से बांधे हुए है। क्योंकि जिस दिन ये सांस आपकी निकल गई उस दिन आपकी कोई वैल्यू नहीं है, आपकी मतलब बॉडी डेड हो जाती है श्वास निकलते ही। और ये सांस हमें परमात्मा हमारा जन्म होते ही स्वयं देते हैं, तो श्वास से ही आप उस ईश्वर तक पहुंच सकते हो। और वो ईश्वर कहाँ है? वो ईश्वर आपके अंदर है। और अंदर क्या जाती है? आपकी श्वास ही अंदर जाती है। अंदर जाने वाली वस्तु से ही अंदर पहुंचा जा सकता है। ये सबसे सरल सुगम रास्ता है। शुरुआत में थोड़ी दिक्कत होगी, जिस प्रकार अगर आप कोई गाड़ी चलाना सीखते हो तो शुरुआत में क्या होता है कि आपका मतलब कितना ही ध्यान लगा लो तो भी आप गाड़ी सही से नहीं चला सकते, आपको प्रॉब्लम होती है। लेकिन आप जब गाड़ी चलाना सीख जाते हो तो आप बात करते करते भी गाड़ी को चला लेते हो, बड़ी ही आसानी से फ़ोन पे बात कर रहे हो, गाड़ी चला रहे हो। तो मतलब कहने का ये है कि अभ्यास जब हो जाएगा आपका इस अजपा का, तो आप आराम से दिन में भी कर पाओगे, काम करते करते भी कर पाओगे, हर समय कर सकते हो बाद में तो। लेकिन शुरुआत में अभ्यास की ज़रूरत है और अभ्यास से ही सब कुछ होता है। तो आप प्रतिदिन ब्रह्म मुहूर्त में उठकर अपनी श्वासों के साथ अगर राम बोलना चाहते हैं तो ऊपर श्वास गई राम, छोड़ते समय राम। कई व्यक्ति इसको ऊपर श्वास गई रा और नीचे श्वास आई मैं ऐसे भी बोलते हैं। ऐसे ही कृष्ण बोल सकते हो। छोटा नाम होना चाहिए जो आसानी से बोला जा सकते सके। और सोहंग का करेंगे तो उससे सर्वोत्तम तो कुछ है ही नहीं फिर। और जिसका जिस पे आपका विश्वास है उसी नाम को अपनी श्वासों के साथ ब्रह्म मुहूर्त में उठकर बोलना शुरू करें। थोड़े से दिनों में ही आपका जब अभ्यास हो जाएगा तो आपको अद्भुत चमत्कार देखने को मिलेंगे। चमत्कार क्या मिलेंगे वो भी जान लीजिए। अब आपको परमात्मा कैसे आपकी मनचाही वस्तु देंगे? जब आपका ये अजपा लय होने लगता है, अभ्यास बढ़ जाता है, तो जैसे आपने सोचा कि मेरे लिए कोई ये वस्तु आ जाए, आज मेरा ये बड़ा मन है, तो परमात्मा उस वस्तु को ले देकर किसी के हाथों भेज देंगे। आपने सोचा कि ये मेरा मनपसंद खाना आज बन जाए, तो वो खाना आपके घर वाले आपके लिए बना देंगे बिना कहे ही। आप सोचेंगे कि मुझे कहीं जाना है घूमने, तो परमात्मा ऐसी व्यवस्था कर देंगे कि आप वहाँ चले जाओगे। आप सोचेंगे कि मुझे तो पैसे चाहिए, दस हज़ार चाहिए, पचास हज़ार चाहिए, जितना आप सोचेंगे परमात्मा कोई ऐसा रास्ता बना देंगे कि वो पैसे आपको मिल जाएंगे। मतलब जो भी आप सोचेंगे वो आपको मिल जाएगा, क्योंकि आप परमात्मा से प्रतिदिन जुड़े हो, उस परम तत्व, उस परम शक्ति से जुड़े हो, जिस शक्ति से ये अनंत कोटि ब्रह्मांड चल रहे हैं, वो शक्ति से आप जुड़े हो और वो शक्ति आपके भीतर ही है भक्तों, भीतर ही, वो कहीं बाहर नहीं है। जिन ढूंढा तिन पाइया गहरे पानी पैठ, और मैं बावरी डूबन रही रही किनारे बैठ। जिन्होंने ढूंढा है उस शक्ति को, उसने उसको पाया है, उससे वो मिला है। और अगर डरते रहोगे, किनारे पे बैठे रहोगे तो कुछ नहीं मिलेगा, लेकिन जो समुद्र में गोता लगा लेगा वही उन असली मोतियों को पा सकेगा, वही उस परम तत्व से मिल सकेगा और अपनी सारी मनोकामनाएं पूरी कर सकता है। तो आप ये कम से कम आधा घंटा से शुरू करें और एक निश्चित समय पे प्रतिदिन करें, क्योंकि निश्चित समय का बहुत महत्व होता है। परमात्मा उस समय आपका इंतज़ार करते हैं, वो शक्ति आपको आपसे मिलने के लिए इंतज़ार करती है कि कोई मेरा भक्त उठेगा और इस समय पर वो मेरे को याद करेगा। तो आप जैसे चार करते हो तो प्रतिदिन चार ही करें। तो आप अपने जीवन को बदलें और अपनी हर मनोकामना पूरी करें। बाकी भक्तों, बताना हमारा काम है, करना ना करना आपकी मर्जी है। अब हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय श्री राम भक्तों।